बीपीएससी के माध्यम से प्रस्तावित teacher recruitment examination phase four यानी कि बीपीएससी TRE 4 के संदर्भ में नोटिफिकेशन पर कार्रवाई चल रही है। शिक्षा विभाग से विभिन्न रिक्तियों के संबंध में ब्यौरे मांगे जा रहे हैं और आज के न्यूज़पेपर में आपने देख भी लिया होगा कि 2025 विधानसभा चुनाव से पहले राज्य सरकार इन सभी खाली पदों को भरने के लिए प्रतिबद्धता जाहिर कर चुकी है। बीपीएससी TRE 4 का जो नोटिफिकेशन है वो इसी वर्ष जारी होने की संभावना है। अब सबसे बड़ा सवाल ये है कि जिसको लेकर के जो बिहार के अभ्यर्थी हैं वो ये लगातार सरकार पर दबाव बना रहे हैं कि बिहार में जो डोमिसाइल है उसको लागू किया जाए और अन्य राज्य के अभ्यर्थियों को जो अभी की आ, सीमा है जिसके अंतर्गत 60 परसेंट सीटें जो हैं वो रिजर्व्ड हैं कैटेगरी के लिए, यानी बिहार के निवासी वाले अभ्यर्थियों के लिए। बाकी का जो 40 परसेंट सीट अनरिजर्व होता है वो अनरिजर्व बिहार के कैंडिडेट के साथ साथ बाहर के जितने भी कैंडिडेट हैं उनको भी अनरिजर्व में काउंट किया जाता है। तो बिहार के अभ्यर्थियों का ये दावा है और ये सरकार पर दबाव बनाने की कोशिश की जा रही है कि 40 प्रतिशत सीटों पर अन्य राज्य के अभ्यर्थियों को मौका ना दिया जाए, बल्कि कुछ सीटों को लिमिटेड कर दिया जाए जिस पर अन्य राज्य के अभ्यर्थी अपनी उम्मीदवारी पेश करेंगे और बाकी का जो सीट होगा वो बिहार के अभ्यर्थियों के लिए ही रखा जाए। इन सब के बाद से बीपीएससी टीआरई में क्या कुछ हो सकता है इसके रिगार्डिंग डिटेल में बात करने जा रहे हैं, अंत तक जरूर जुड़े रहिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज, आप देख रहे हैं Career Bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। बीपीएससी TRE 4 में डोमिसाइल को लागू करने की बात पर हम लोग आए, उससे पहले बात कर लेते हैं बीपीएससी बीपीएससी TRE 1 और TRE 2 से संबंधित आवास को लेकर के जो विवाद मचा हुआ है उस पर। आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे एक पत्र लिखा गया है। अगर इस पत्र के लिखने वाले का मैं अगर आपको यहाँ पर डिटेल दिखाऊं तो आयुक्त सचिव के द्वारा क्षेत्रीय शिक्षा उपनिदेशक दरभंगा से ये पत्र लिखा गया है और इसमें ये ईमेल के माध्यम से पत्र लिखा गया है और यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे जो बीपीएससी TRE 1 और TRE 2 में शिक्षक और शिक्षिका ने बिहार राज्य के उच्च अधिकारी को भ्रमित करते हुए बिहार राजस्व का आर्थिक नुकसान करने का प्रयास किया गया है। अतः संलग्न पत्र को संज्ञान लेते हुए वैसे सभी कार्यरत शिक्षक शिक्षिका को चिन्हित किया जाए जिनका आवासीय प्रमाण पत्र द्वारा का जारी दिनांक जनवरी 2022 के बाद किया गया है और इन सभी कार्यरत शिक्षक शिक्षिकाओं के आवासीय प्रमाण पत्र की जांच ग्राम स्तर पर वार्ड सदस्य, सरपंच, पंचायत सचिव, मुखिया के द्वारा सत्यापित कराया जाए, जिससे यह पता चल जाएगा कि गलत तरीके से आवासीय प्रमाण पत्र बना करके उच्च अधिकारियों को भ्रमित कर बिहार राजस्व को आर्थिक नुकसान करने का प्रयास किया गया है। तो इन सभी चीज़ों को लेकर के आवासीय और डोमिसाइल को लेकर के निश्चित तौर पर गंभीरता है और जो पहले से ऑलरेडी अपॉइंट हो चुके हैं उनके भी प्रमाण पत्र की यहाँ पर जाँच हो रही है।
अब आते हैं बीपीएससी TRE 4 में क्या हो सकता है। देखिए, बीपीएससी TRE 1 की जो स्थिति थी और आज बीपीएससी TRE 4 की जो स्थिति होगी उसमें ज़मीन आसमान का अंतर होगा। पहले अगर हम लोग देखें तो सरकार लेवल पर बहुत कुछ चीज़ें बदल चुकी हैं। उस समय बीजेपी जो थी वो विपक्ष में थी और आज वहाँ पर सत्ता में एक तरीके से सहयोग से सत्ता में है। तो उस समय अगर आपने देखा होगा जब बीपीएससी TRE 1 में जब राज्य सरकार के जो सचिव थे उन्होंने जब प्रेस विज्ञप्ति या फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस करके उन्होंने अन्य राज्य के अभ्यर्थियों को 40% अनरिजर्व की सीटों पर मौका देने की बात कही थी, तब से लगातार बीजेपी और विपक्ष की पार्टियों के द्वारा उनका विरोध किया जा रहा था कि बिहार के अभ्यर्थियों के साथ ये कहीं ना कहीं एक तरीके से गलत किया जा रहा है कि अन्य राज्य के अभ्यर्थियों को 40% सीटों पर मौका दिया जा रहा है। अब उन जो उस समय विरोध कर रहे थे उनके पास बेहतरीन मौका है कि जो उस समय वो कह रहे थे, अब तो वो सत्ता में है तो चाहे तो वो लागू कर सकते हैं, लेकिन इसको लेकर के सरकार में अभी भी बहुत ज़्यादा गंभीरता देखने को नहीं मिल रही है। तो इससे आप समझ पाएंगे कि ये सारे मुद्दे जो होते हैं वो राजनीतिक मुद्दे होते हैं। इसमें छात्रों के हित से संबंधित बहुत कुछ चीज़ों को लेकर के राजनीतिक पार्टियां या फिर राजनीति से जुड़े हुए लोग बहुत ज़्यादा गंभीर नहीं होते हैं। सिर्फ और सिर्फ मुद्दा बनाना और उन सभी चीज़ों को लेकर के किस तरीके से जो सत्ता में पार्टी है उसको घेरना, यही उनका मकसद होता है। क्योंकि आज वो सत्ता में है, अगर वो चाहें तो एक सर्कुलर पास करके ये सारी चीज़ें कर सकते हैं। अब क्या होगा इस पर आते हैं। देखिए, चूंकि 2025 में विधानसभा चुनाव होना प्रस्तावित है बिहार में, और बिहार में जो आ, सत्ता में सरकार है वो निश्चित तौर पर छात्रों को, युवाओं को, सभी को अपने फेवर में करना चाहेगी, क्योंकि ये विधानसभा का चुनाव है। यहाँ पर दूसरे राज्य के अभ्यर्थी वोट डालने नहीं आएंगे, बिहार के ही अभ्यर्थी वोट डालने आएंगे। तो कहीं ऐसा ना हो कि इसका खामियाजा भुगतना पड़ जाए। इस वजह से निश्चित तौर पर बिहार में जो सत्ता में पार्टी है वो ये जरूर सोचेगी कि क्यों ना डोमिसाइल नीति लागू किया जाए। अब डोमिसाइल नीति लागू करने का ये मतलब कतई भी नहीं होता है कि उसमें केवल बिहार के अभ्यर्थी शामिल होंगे। DOMICILE नीति लागू करने का मतलब ये होता है कि हम OTHER STATE को अलाउ तो करेंगे, लेकिन उनको रिस्ट्रिक्ट कर देंगे 5% सीटों पर। जैसे अन्य राज्यों के अभ्यर्थियों को किसी दूसरे राज्य की भर्ती में जैसे 5% उनके नोटिफिकेशन में कई बार मेंशन होता है, तो वहां पर वो रिस्ट्रिक्ट कर दिया जाता है। तो अगर इस प्रकार की चीज़ें की जाती हैं तो निश्चित तौर पर ये कॉन्स्टिट्यूशनल तौर पर पूरी तरीके से सही होंगी। लेकिन अगर ये कहा जाए कि 100% सीटों पर केवल बिहार के अभ्यर्थियों को मौका दिया जाएगा और OTHER STATE के अभ्यर्थियों को मौका नहीं दिया जाएगा, ये मुद्दा जो है वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल हो जाएगा। और इस प्रकार के मामले में उत्तर प्रदेश के 68,500 सहायक अध्यापकों की भर्ती में जो अध्यापक सेवा नियमावली 1981 थी, उसमें भी उत्तर प्रदेश में 5 साल के निवासिता का अनिवार्यता रखा गया था। OTHER STATE के कैंडिडेट ने आवेदन किया, जब वो पास हो गए तो उनको काउंसलिंग से बाहर निकाल दिया गया। वो अभ्यर्थी कोर्ट चले गए। कोर्ट ने आदेश किया कि आप किसी भी राज्य के अभ्यर्थी को केवल निवासिता के आधार पर या फिर प्लेस ऑफ बर्थ के आधार पर आप डिस्क्रिमिनेट नहीं कर सकते, और उन अभ्यर्थियों को उस शिक्षक भर्ती में शामिल कराने के लिए राज्य सरकार को निर्देशित किया था। तो ये तो 100% कंफर्म है, और इस प्रकार के पहले भी कई आदेश आ चुके हैं कि आप 100% सीटों को पर्टिकुलर किसी एक राज्य के ही अभ्यर्थियों के लिए नहीं रख सकते। आपको भले आप ये लिमिट कर सकते हैं कि हाँ पाँच परसेंट सीट हम देंगे, लेकिन आपको देना पड़ेगा अन्य राज्य के अभ्यर्थियों को। तो निश्चित तौर पर चूंकि ये राजनीतिक वर्ष चल रहा है बिहार में और इन सभी चीज़ों को साधने के लिए, क्योंकि वोट तो हमें बिहार के अभ्यर्थियों से ही लेना है, तो उस कंडीशन में बिहार के अभ्यर्थियों को खुश करने के लिए इस प्रकार का फैसला लिया जा सकता है कि बीपीएससी TRE 4 में लगभग पंचानवे परसेंट सीटें जो हैं वो रिजर्व की जा सकती हैं बिहार के अभ्यर्थियों के लिए। बाकी का जो जनरल का अनरिजर्व का आप कह लीजिए, जनरल नहीं अनरिजर्व, अनरिजर्व की जो चालीस परसेंट सीटें होती हैं उसमें पैंतीस परसेंट सीटें जो हैं वो बिहार के लिए रिजर्व हो सकती हैं और बाकी का जो पाँच परसेंट सीट बचा उस पर अन्य राज्य के अभ्यर्थी तो आ ही सकते हैं। साथ ही साथ अगर कोई मेरिटोरियस कैंडिडेट होगा और वो बिहार का होगा तो भी वो पाँच परसेंट सीटों पर आ सकता है। इस प्रकार का कुछ फैसला लिया जा सकता है, क्योंकि निश्चित तौर पर अगर आप देखें तो डोमिसाइल नीति को लेकर के बहुत कुछ राजनीति में हलचल उस समय TRE 1 में हुई थी और अब वो सत्ता में है पार्टी, तो निश्चित तौर पर कुछ ना कुछ चीज़ें देखने को मिल सकती हैं और अगर नहीं मिलती हैं तो आप समझ पाएंगे कि ये उस समय वो राजनीति कर रहे थे और इससे ज़्यादा उनका कोई मकसद नहीं था अभ्यर्थियों के फेवर को लेकर के। तो निश्चित तौर पर ये सारी चीज़ों पर गंभीरता से विचार किया जा रहा होगा राज्य सरकार के द्वारा। और साथ ही साथ बीपीएससी पर भी एक आरटीआई से ये सवाल पूछा गया था कि क्या आप बीपीएससी TRE 4 में निवासिता यानी कि डोमिसाइल नीति लागू करने जा रहे हैं, तो बीपीएससी के द्वारा जो आरटीआई का जवाब दिया गया राइट टू इंफॉर्मेशन का, उसमें ये सूचना दी गई कि ये जो विषय है निवासिता का या फिर आरक्षण का, कि अन्य राज्य के अभ्यर्थियों को मौका देना है या नहीं, या देना है तो कितनी सीटों पर देना है, वो सारा राज्य सरकार का विषय है। राज्य सरकार पॉलिसी बना करके और ये सारी चीज़ें कर सकती है अपने स्तर पर। जो बीपीएससी है वो सिर्फ एक, एक एग्जाम कंडक्टिंग बॉडी है जिसका काम केवल परीक्षा करा करके और रिजल्ट राज्य सरकार को सौंप देना, नियुक्ति कराने की जिम्मेदारी और जो रोस्टर होता है वो जिम्मेदारी और साथ ही साथ जो आरक्षण के प्रावधान होते हैं, आरक्षण के जो एक तरीके से नियम कानून होते हैं, वो सब कुछ राज्य सरकार का विषय है। तो बीपीएससी ने यही कहा था कि ये राज्य सरकार का विषय है और राज्य सरकार ही इस पर फैसला लेगी। हमें जो जितनी सीटें मिलेंगी उसके सापेक्ष हम आवेदन करा करके और परीक्षा ले लेंगे, रिजल्ट जारी कर देंगे, बाकी की जिम्मेदारी राज्य सरकार की होती है। तो निश्चित तौर पर बीपीएससी का इसमें कोई भी बहुत बड़ा रोल नहीं है, सारा रोल राज्य सरकार का और राज्य सरकार को ही फैसला लेना है। और जिस प्रकार से राजनीतिक माहौल है, ऐसी फैसला हो सकता है कि रेस्ट्रिक्ट कर दिया जाए OTHER STATE के कैंडिडेट को कि हम पाँच परसेंट या फिर दस परसेंट जितना भी राज्य सरकार फैसला लेगी उस पर हम अन्य राज्य के अभ्यर्थियों को मौका देंगे, बाकी की जो सीटें होंगी वो बिहार के अभ्यर्थियों के लिए सेफ की जा सकती हैं या फिर यूं कह लीजिए रिजर्व की जा सकती हैं। आज के वीडियो में बस इतना ही। ऐसे ही महत्वपूर्ण अपडेट के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।